हालो फ्रेंट्स नमस्कार और स्वाक्त है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल एक्जाम क्रैक क्यूर में है आज हम मल्टिप्लिकेशन ट्रिक सीखेंगे हमारे पास दो टाइप्स होंगी एक में डिजिट लास्ट में 5 होगा और दूसरे में अधर दन 5 होगा तो सबसे पहले हम जिस डिजिट में लास्ट में 5 होगा उसको मल्टिप्लिकेशन ट्रिक को यूज करने से पहले हमें यह चीज जरूर देख लिए है कि राइट साइड के दोनों डिजिट का सम 10 होने चाहिए और लेफ्ट साइड के जो डिजिट है वो सेम होने चाहिए जैसे यहाँ पर 7 है 5 है यह 8 है यह सबसे पहले हमें 45 को 45 से मल्टिप्लाई करना है मतलब लास्ट में अगर 5 हो या लास्ट के दो डिजिट राइट साइड के दो डिजिट उनका सम 10 हो तो हम क्या करते हैं सबसे पहले अगर 5 हो तो हम 25 लिख देते हैं और फिर जो डिजिट यहाँ पर ल उसके आगे वाले डिजिट जैसे यहां पर 4 है तो 4 के आगे वाले डिजिट होगा 5 इसका जो अंसर आएगा वो यहां पर लिख देते हैं 4, 5 जाल 20 जैसे यहां पर last में दोनों जगा 5 है तो हम लिखेंगे हर बार 25 जब भी last में मतलब right side में 5 होगा तो हम 25 लिखेंगे और यहां पर left side में जो भी डिजिट होगा उसको और उसके आगे वाले डिजिट को multiply कर देंगे तो यहां पर आजाएगा 90 इसी तरह से यहां पर 5 है तो हम 25 लिखेंगे और 10 और 11 को multiply करेंगे तो हमारे पास आए जाएगा 110 यहां पर last में 5 है तो हम लिखेंगे 25 और 14 को इसके आगे वाले डिजिट 15 से multiply करेंगे तो हमारे पास आएगा 210 इसी तरह से 19 यहाँ पर लास्ट में 5 है तो 5 का मतलब 25 लिखेंगे और 19 को आगे बने डिजित 20 से multiply करेंगे तो यह बनेगा 360 और उसके बाद यहाँ पर लास्ट में 25 लिखेंगे और 31 को 32 से multiply करेंगे तो यह आजाएगा नाइन नाइन टू और उसके बाद हम सेकेंड टाइप देखेंगे जहाँ पर लास्ट में 5 नहीं है तो फ्रेंड इसका मतलब यह भी है कि हम स्क्वेर कैसे करते हैं जैसे यहाँ पर 45 का स्क्वेर 95 का स्क्वेर 105 का स्क्वेर 145 का 25, लिख देते हैं, last के 2 digit और उसके बाद, जो पहले 2 digit होते हैं, उसको उसके आगे बाले number से multiply करते हैं, और हमारा square भी बन जाता है, अब हम 1st type में आते हैं, इस type की, जो multiplication है, उसमें हम check करते हैं, right side के 2 digit, उनका sum, यहां पर, 2 and 8 है, तो 2 प्लस 8 10 हर बार राइट साइड के दोनों डिजिट उनका सम 10 आना चाहिए 4 जमा 6 10, 6 जमा 4 10, 8 जमा 2 10, 9 जमा 1 10, 3 जमा 7 10 तब हम क्या करते हैं लास्ट के जो डिजिट जब 10 होता है तो उसको मल्टिप्लाई करने के लिए हम क्या करते हैं 8 और 2 जो लास्ट के दोनों डिजिट या राइट साइड के दोनों डिजिट जो हम को मल्टिप्लाई करते हैं यहां पर आ जाएगा 8 जोने 16 और 9 को उसके आगे वाले डिजिट 10 तो 9 इंटू 10 होगा 90 यह हमारा अंसर आ जाएगा इसी तरह से 6 और 4 को जब मल्टिप्लाई करे तो 24 बनेगा और 7 को उसके आगे वाले डिजीट 8 से 53 यहां पर 6 को 4 करेंगे 24 को और 5 जाएगा और पांच को उसके आगे वाले डिजिट 6 से 30 इसे तरह से 8 जम दो 10 है इसका मतलब 8 को 2 से multiply करेंगे 16 आ जाएगा और 8 को आगे वाले digit 9 से multiply करेंगे तो 90 यहाँ पर 9 और 1 को multiply करेंगे तो 9 मतलब हमने 2 digit में लिखना है 09 लिखेंगे और 6 को 7 से multiply करेंगे तो 42 इसी तरह से 7 को last के 2 digit 7 को 3 से 21 और 7 को 8 से 56 और यह हमारा answer आजाएगा आपको वीडियो समझ माया हो और अच्छा लगा हो तो यह कुछ question है इनको आप try कर सकते हैं और answer comment box में लिख सकते हैं कि आपने fast और कितने second में question को solve किया है आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो like करे आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करें इसी तरह की वीडियो देखने के लिए धन्यवाद